हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूं कि किस प्रकार से सरकार जो है, हमारा बिहार सरकार हम आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं के भावना के साथ लगातार खिलवाड़ कर रहा है। आज जो है कि मैं बहुत ही दुख में और बहुत ही क्रोध में कहिए कि हूँ, इस प्रकार का बिहार सरकार का रवैया देख करके बिल्कुल हम लोग हताश हो गए हैं, बिल्कुल हम लोग निराश हो गए हैं। आप लोग देखिए, ये पॉइंट पहले ध्यान से देखिए, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग, ठीक है। क्या हम आंगनबाड़ी सेविकाओं की कैटेगरी में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की आंगनबाड़ी सेविका बहनें नहीं हैं, आंगनबाड़ी सहायिका बहनें नहीं हैं? क्या सिर्फ और सिर्फ जो है कि सामान्य और पिछड़ा जाति में ही बहाली किया गया है? बहुत सारी हमारी बहनें अनुसूचित जाति की है, बहुत सारी अनुसूचित जनजाति की हैं, फिर ये सौतेला व्यवहार क्यों? क्यों जो है कि सिर्फ और सिर्फ विकास मित्रों के लिए यह सरकार जो है विकास मित्रों के लिए इस पर ध्यान दे रही है, सिर्फ पुरुष प्रधान के लिए इस पर ध्यान दे रही है। और जो है कि विकास मित्रों का, चलिए मैं आप लोगों को बता दूं कि विकास मित्रों का उन्होंने सैलरी किस प्रकार से किया है। देखिए आप लोग जो है विकास मित्रों को यहाँ शुरू से हम लोग पढ़ते हैं। बिहार महादलित विकास मिशन के माध्यम से सरकार की संचालित योजनाओं का लाभ पहुंचाने में एक कड़ी के रूप में कार्य कर रहे विकास मित्रों को मानदेय सितंबर 2023 के प्रभाव से तेरह हजार सात सौ रुपये प्रति माह से बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपये प्रति माह करने पर राज्य सरकार द्वारा देय अनिवार्य कर्मचारी भविष्य निधि खाता का अंशदान की समानुपातिक वृद्धि के साथ ही मानदेय पर पाँच परसेंट वार्षिक अभिवृद्धि प्रत्येक वर्ष एक जुलाई से लागू करने की स्वीकृति। ऐसा नहीं है कि इनके मानदेय बढ़ने से हमें दुख है, इनको बहुत बहुत बधाई कि विकास मित्रों का मानदेय बढ़ा, लेकिन फिर रह गया बात वही कि क्या जो है कि सिर्फ और सिर्फ विकास मित्रों के चलते ही इनकी गवर्नमेंट चल रही है? क्या विकास मित्रों के चलते ही जो है कि कुपोषण के खिलाफ जंग लड़ा जा रहा है? जी नहीं, एकदम गलत बात है। मैं सभी अपने सेविकाओं बहनों से ये अनुरोध करूंगी, इस वीडियो के माध्यम से निवेदन करूंगी कि आप लोगों के यहाँ जो है कि आपका संघ जिस हाल में जिस तरह से जो है कि हड़ताल की तैयारी में जुटा हुआ है, हड़ताल की तैयारी में लगा हुआ है, आप लोग हड़ताल के लिए एकदम रेडी होइए। और जो है कि इस अब की जो है सभी सेविका बहनें बिल्कुल भी इसमें हर तरह का लालच द्वेष जो भी है ये सब निकाल करके और एकजुट होइए, एकमत होइए और हड़ताल को जारी रखिए। देखिए मैं आप लोगों को बता दूं कि जो है आंगनबाड़ी केंद्रों के नाम पर क्या मसाला और मिर्च जो है इसमें लगा दिया गया है। आप लोग देखिए, कैबिनेट आंगनबाड़ी केंद्रों के बच्चों को मिलेगा सुधा दूध, ठीक है।
सुधा दूध आंगनबाड़ी केंद्रों के बच्चों को दे करके सप्ताह में दो दिन, वो भी जो है कि कभी दस पैकेट, कभी बारह पैकेट, कभी पंद्रह पैकेट और कभी दो महीना, चार महीना, छः महीने के बाद मिलेगा ही नहीं, ठीक है। तो सप्ताह में दो दिन जो है बच्चों को दूध दे करके सभी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दलित समुदाय सभी का जो है कल्याण सरकार करने वाली है, ठीक है। चलिए ये हम लोग देख लेते हैं। दूसरा आप लोग देखिए कि इसमें क्या दे रहा है, आंगनबाड़ी के बच्चों को मिलेगा सुधा दूध। इसमें भी वही है, लगातार इसको हेडिंग बना करके जो है कि बिहार गवर्नमेंट हर एक न्यूज़पेपर में छपवा रहा है कि बहुत बड़ा काम किया है, बहुत बड़ा तीर मार दिया है। दो सिलेंडर और एक चूल्हा आंगनबाड़ी सेविकाओं को दे करके जो है कि पूरी तरह से बिहार से कुपोषण को दूर कर दिया है। हर तरह से आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चे कुपोषण मुक्त हो जाएंगे। आंगनबाड़ी या हमारे पोषक क्षेत्र पूरे बिहार की महिलाएं का जो है कि कुपोषण दूर हो जाएगा। इतने अभी आप लोग बताइए कि जो पोषण माह चल रहा है, हम लोग लगातार सभी सेविका बहनें एक तारीख से लेकर के और आज 20 तारीख तक जितना मेहनत से हम लोग कार्यक्रम कर रहे हैं, जो है कि लाभार्थियों को इकट्ठा करना, लाभार्थियों को समझाना, उन्हें बताना, सिर्फ बताने और समझाने से क्या होगा। हम भी, हमें भी अपने पोषक क्षेत्र में शर्म आती है कि यदि बार-बार महिलाओं को हम इकट्ठा कर रहे हैं तो महिलाओं को सिर्फ बुला करके और दो चार शब्द बोल देने से क्या जो है कि बिहार से कुपोषण दूर हो जाएगा। थोड़ा सा इस बात पर सरकार को ध्यान देना चाहिए। जब सितंबर माह चल रहा है, सितंबर माह में सभी साग सब्जियों को उगाने और समझाने की बात की जा रही है, तो कम से कम बीज भी तो उपलब्ध कराने चाहिए। यदि आप लोग मेरी बात से सहमत हैं कि आंगनबाड़ी सेविकाओं को जो है कि सिर्फ और सिर्फ लॉलीपॉप थमाने का काम किया जा रहा है, तो मेरी बात से अगर आप लोग सहमत हैं, एकजुट होइए, अपने संघ के साथ रहिए और हड़ताल की तैयारी करिए। मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो में हड़ताल संबंधित सभी प्रकार की जानकारी लेकर के आऊँगी। यदि ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आंगनबाड़ी के व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें, ताकि इस वीडियो के माध्यम से जो भी हमारी आंगनबाड़ी सेविका बहनें हैं जो है कि हड़ताल से कतरा रही हैं, मानदेय कटने के नाम से कतरा रही हैं, वो जो है कि अपने दिमाग से सभी प्रकार का द्वेष भ्रम निकाल दें, अपने संघ के साथ रहें, एकमत रहें और संगठित रहें।